आये सुनते हैं बैसाक की कहानी प्रण किया कि अगर को स्तरी होगी तो मैं उससे विवाहा कर लूगा इसी सोच में वह एक दिन जल्दी उटकर गंगा इसनान के लिए गया वहाँ जाकर उसने देखा कि एक बंदरिया इसनान करके पेड़ पर चड़ गई वह अचमबा करने लगा कि बंदरिया रोजाना गंगा इसनान करती है वहें गंगा किनारे एक पेड़ पर रहती थी और राजा के आने से पहले ही इसनान कर लेती थी और गंगा मैया से कहती थी कि गंगा मैया राजा को बेटा देओ तो मुझे अठतर सो पोते देना बंदरिया मनुश्यों की भाषा बोलती थी और राजा के कहते ही बोलते थी राजा बोलता बैसाग भगवान विश्नु भगवान मुझे एक बेटा दो तो बंदरिया बोलते की मुझे अठतर सो पोते दो भगवान ने दोनों की बात सुनी और दोनों को आशिरवात दिया राजा ने विचार किया कि मैंने गंगा किनारे मन में संकल्प किया है तो मुझे उसे पूरा करना चाहिए और सैनिकों को बुला कर कहा कि जाओ गंगा किनारे एक बंदरिया है उसे लेकर आओ मैं उससे विवाह करूँगा राजा के सैनिक बंदरिया को ले आए राजा ने आलग इला बास कटा कर फेरे ले लिये और बंदरिया को महल में रख लिया राजा के पहले से ही रानिया थी वे इस सब रानिया बंदरिया से चिड़ने लगी कि हमसे बच्चा नहीं हुआ इसलिए राजा बंदरिया से बच्चा चाहते हैं अब बंदरिया महल में ही रहने लगी बहुत दिन हो गए कुछ दिनों बाद वैसाक महीना वापस आया एक दिन राजा ने खाना खाकर राम की गुटली को वही छोड़ दिया बंदरिया आई और उस गुटली को खा गई उस गुटली से उसके गर्ब रह गया यह बात पूरे राज महल में फैल गई जब बंदरिया को सात्वा महिना लगा तो वह राजा से बोली कि मुझे बच्चा होगा तब मैं कैसे आवाज दूँगी और मेरी आवाज से कोई आएगा भी नहीं राजा ने उसके बात सुनकर कहा कि तुम सही बोल रही हो यह बात सोचकर राजा ने उसके महल में घंटी लगवा दी और बंदरिया से कहा जब भी तुम्हे तकलीफ हो तब यह घंटी बजा देना और उसके डोरी भान कर बंदरिया के हाथ में पकड़ा दी थोड़े दिनों बाद राणिया बंदरिया के महल में उससे मिलने गई तो घंटी को देखकर उससे सारी बात पूछी तो बंदरिया ने बताया कि राजा ने लगवाई है राणियों ने विचार किया कि अगर इसको बच्चा हो गया तो हमारा मान घट जाएगा इसी बात से परिशान होकर राणियों ने कहा कि घंटी बजा कर दिखाओ राजा आते है या नहीं बंदरिया ने राणियों के कहने से घंटी बजा दी घंटे सुनकर राजा आये तो सभी राणिया हसने लगी और सब ने राजा का मजाग बनाया और कहा कि राजा जी जानवर की प्रवर्ती होती है उचलकूत करने की इसी उच्छल कोद में घंटी बचा देगी तो आप बार बार राज्य सबा छोड़ कर आएंगे राजा ने भी राणियों की बात का समर्थन किया कि सही कह रही है उधर राणियों ने विचार किया कि जब इसको बच्चा होगा तो नदी में फिक्वा देंगे और राजा से कह देंगे कि पत्थर हुआ है राणियों ने यह बात दासियों को समझा दी अब बंदरिया के बच्चा होने का समय आया बंदरिया को पेड़ा होने लगी तब उसने घंटी बजाई घंटी की आवास सुनकर राजा नहीं आए राजा ने सोचा कि बंदरिया जानवर है ऐसे ही बजा दी होगी और राजा नहीं आए उधर रानियों ने जब घंटी के आवास सुनी तब दासी को बुला कर बंदरिया के महल में गई और बंदरिया को समझाने लगी कि बच्चा होता है तब आखों पर पट्टी भांते हैं बंदरिया ने भी ऐसा ही किया अब उसके सुन्दर सा राजकुमार हुआ सभी राणिया चकित रह गई कि इतना सुन्दर राजकुमार पैदा हुआ है अब हमारा अपमान होगा और बंदरिया का मान बढ़ जाएगा इसे नदी में फिकवा देते हैं और राजा से कह देंगे कि पत्थर हुआ है राणियों ने दासी को एक लकड़ी का बक्सा दिया और बच्चे को उसमें रखवा कर कहा कि तुम इसे नदी में फैक करा जाओ दासीयों ने ऐसा ही किया और बंदरिया के पास पत्थर लाकर रख दिया और बंदरिया से कह दिया कि तेरे पत्थर हुआ है बंदरिया बहुत दुखी हुई उधर राजा को कहलवा दिया कि बंदरिया के पत्थर हुआ है राजा बहुत दुखी हुए और विचार किया जब राणियों के ही बच्चा नहीं हुआ तो जानवर के कहां से बेटा होगा के आदेश से यहां ले आई अब इसको मार कर मुझे क्या मिलेगा वै उसे रात के अंदेरे में वहीं रखकर आ गई और सोचा कि रात के अंदेरे में मुझे कोई नहीं देखेगा सुबह जब सूरज की किर्णे निकलती है तो कुमार घड़े बनाने के लिए मिट्टी लेने गया वहाँ बकसे में से बालक के रोने की आवाज आई तो खोल कर देखा तो इतना सुन्दर राज कुमार था कुमार कुमारी बहुत खुश हुए क्योंकि उनके भी कोई संता नहीं थी उन्होंने सोचा भगवान से रोजाना प्रार्थना करते थे आज तो भगवान ने सुन ही ली बच्चे को लेकर घर आ गए उधर राणियों ने दासी से पूछा कि बच्चे को बहा दिया क्या तो दासी ने हाँ कर दी इधर दिन प्रती दिन बच्चा बड़ा होने लगा थोड़े दिनों बाद बच्चा बड़ा हुआ तो बैसाग भगवान की क्रपा से बच्चे को सब कुछ बता चल गया कि मैं किसी राजा का राजकुमार हूँ इनका बच्चा नहीं हूँ बच्चे ने अपने कुमार पिता से कहा कि मुझे मिट्टी के हाती गोड़े बना कर दो कुमार ने बच्चे को हाती गोड़े बना कर दे दिये बच्चा मिट्टी के हाती गोड़े लेकर कुए की पाल पर जाकर बैठ गया और वहाँ बैठा बैठा मिट्टी के हाती गोड़े बात करने लगा और उनसे बोला पियो पियो औरे मिट्टी के हाती गोड़े पानी पियो तभी राजा की दासियां कुए पर पानी भरने आई तो दासियों ने कहा कि कहीं मिट्टी के हाती गोड़े भी पानी पीते है क्या इस बात पर बच्चा खूंब हसा और कहने लगा कि कहीं राजा की राणी के भी पथर पैदा होते हैं क्या यह सुनकर दासियां चकित रहे गई कि ये बात बच्चे को कहां से पता लगी वे दासिया मेहल में आई तो राणी उसे सारी बात कह दी राणियों ने सोचा कि यह बात राजा तक न पहुँच जाए इसी चक्कर में राणियों ने राजा से शिकायत की कि कुमार का बच्चा कुए परदासियों को गाली दे रहा था इसलिए कुमार को देश निकाला दे दो रानियों के कहने पर राजा ने हुकम दिया कि कुमार को दूसरे गाम बेज दो नोकर कुमार के पास गए और उसे गाम छोड़ने का आदेश दी दिया कुमार बहुत गिर गिराया कि मेरा यहां पर अच्छा व्यापार चलता है अगर मेरा व्यापार बंध हो गया तो गुजारा कैसी चलेगा लेकिन राजा के हुकूम के आगे उसकी नहीं चली वह गाम छोड़कर जंगल में चला गया थोड़े दिनों बाद लड़का और बड़ा हो गया अब तो सब जंगल में जोपड़े भान कर रहने लगे आसपास बहुत सारे पेड़ पोधे लगा लिये घर के भार चाया हो गई अब कुमार का बेटा एक पेड़ के नीचे बहुत सारे करवे पानी से भर कर बैठ जाता और जो भी कोई उधर से निकलता उसको पानी पिला देता कुछ दिनों बाद चैतर का महीना आया गाउं की लड़कियां गंगोर बनाने के लिए मिट्टी लेने कुमार के घर गई दिन में तेज धूप थी तो उनको प्यास लगी सब ने कहा हमें पानी पिला दो लेकिन कुमार के लड़के ने कहा पानी एक ही शर्थ पर पिला सकता हूँ कि तुम सब लड़कियां मेरे चारों तरफ परिक्रमा लगाओ सब लड़कियां कुमार के बेटे के साथ साथ परिक्रमा लगाती गई और पानी पीती गई और मिट्टी के घड़े लेकर घर आ गई घर आते ही सब लड़कियों की तबित खराब हो गई तब वैजी को बुला कर नबज दिखवाई तो वैजी ने कहा कि सब लड़कियां गर्बवती है सब के घरवाले चकित रहे गए सबने लड़कियों से पूछा तो कुमार के बेटे की सारी बात बताई सब गाम वाले परिशान हो गए और सब उस कुमार के लड़के के पास गए उन्होंने सारी बात कुमार से बताई इसने सब लड़कियों से साथ साथ फेरे लगवा लिए अब हम सब लड़कियों की शादी तुम्हारे बेटे से करेंगे कुमार ने कहा कि मेरे पास तो रहने को घर नहीं है, मैं इतनी सारी बहुओं को कैसे रखूंगा सब लोग वापस राजा जी के पास गए और राजा जी से शिकायत करी कुमार के बेटे ने सभी लड़कियों से फेरे ले लिए और अब कुमार के पास बहुए रखने को घर नहीं है अब हमारी बेटियों से शादी कौन करेगा ऐसे हाल में हम बेटियों को कहा भीजेंगे राजा ने सभी की बात सुनी और खुद कुमार के घर गए और उसको कहा कि मैं सब के लिए घर बनवा देता हूँ, सब को बहु बना कर ले आओ कुमार में राजकुमार राजी हो गए और हाँ भर दी अब राजा ने जंगल में शहर बसा दिया, बहुत सारे घर बना कर दिये और सब ने अपने बेटियों का विवा धूम धाम से किया थोड़े समय बाद कुमार की सभी भहुगों को बेटे हुए अब कुमार बहुत खुश हुआ कि कहा तो मेरे बेटा ही नहीं था और कहा भगवान की क्रपा से इतने सारे पोते हो गए अब राजकुमार कहने लगा पिताजी आप दादा बन गए इस खुशी में जग हेडा लगाएंगे कुमार ने बात मान ली और पूरे गाम को नियोता दिया राजवे रानिया नोकर चाकर सब को बुलाया और अपनी मा बंदरिया को भी बुलाया राजकुमार ने बंदरिया के लिए रत भेजा, गहने वस्त्र भेजे कि बंदरिया यह सब पैनकर रत में बैटकर गाजे बाजे से आये और उसका सिंगासन भी सबसे उचा लगवाया, अब सब गाम वाले आ गए, राज़ परिवार भी पूरा आ गया और बंदरिया भी रत में बैटकर आ गई अब बंदरिया को सबसे उचे आसन पर बिठाया, यह देखकर सभी रानिया क्रोधित हो गई, कि हमारी जटकम कैसे करी हमको नीचा आसन दिया सबने राज़ जी से कहा कि आपने कुमार की इतनी सायता करी और इसने आपका सिंगासन नीचे लगवाया है, जबकि बंदरिया का आसन उचा लगवाया है, राज़ जी बोले थोड़ी देर में बात करते हैं, पहले सब को भोजन कर लेने दो इधर राज़ कुमार ने सभी पतनियों से कहा कि ये बंदरिया मेरी मा है और मैं इसका बेटा हूँ और तुम सब इसकी बहुए हो, इसलिए सभी पतनिया बच्चों को मा की गोद में देती जाओ और पाव छूती जाओ, सभी बहुए बंदरिया को बच्चे गोद में देत कि ये क्या हो रहा है राजकुमार ने सभी राणियों वे दासियों को बुला कर कहा कि ये मेरी मा है और आप मेरे पिता है और ये सब आपके पोते हैं राजा ने पूछा कि ये है कैसे हो सकता है तब राजकुमार ने दासी का हाथ पकड़ कर कहा कि सच बताओ तब दासी ने ड महाराज कुमार है महाराज जो बंदरिया से हुआ था और आपको जूट कहा था कि बंदरिया के पत्थर हुआ है राजा जी बहुत खुश हुए और वे सभी भवो और पोतों को महल में ले गए तथा उन रानियों और दासियों को देश निकाला दे दिया राजा जी ने बंदरिया से कहा कि मैंने तो बैसाक महीने में भगवान से एक बेटा मांगा था और भगवान ने इतने सारे पोते दे दिये यह सुनकर बंदरिया बोली कि महाराज आप जब सुपह इसनान करने आते थे तब कहते थे कि मुझे बेटा देना और मैं कहती थी कि बैसाक भगवान राजा को एक बेटा देना और मुझे अठतर सो पोते देना मैं नहीं जानती थी कि मैं क्या बोल रही हूँ मेरी तो जानवर प्रवर्ती थी लेकिन बैसाक भगवान ने मेरी अंजाने में कहीं हुई बात भी सच कर दी राजा जी अपने बेटे बहुआवे पोतों से बहुत खुश हुए, हे बैसाख भगवान, राजा जी की इच्छा पूरी करी, वैसी सब की करना, कहता ने सुनता ने हुकारा भरता ने आपने सारा परिवार की मनोगामना पूरी करना, बिंदाइक जी की कहानी, एक लड़का था, कोई काम नहीं करता, उसकी मा गनेश जी का नाम लेकर चला गया, चलते चलते दूर जंगल में निकल गया, और गनेश जी को सुमरता रहा, गनेश जी ने सोचा कि यह तो मेरे नाम से निकला है, जंगल में इसे बाग बगेरे खा जाएंगे, यह सोचकर गनेश जी प्रगट हो गए और लड़के से लड़के ने कहा जो मांगूंगा वो दोईंगे आप। गड़ेशी ने कहा एक बार में ही मांग लेना बार बार नहीं दूँगा। तो लड़का बोला कि सोचने दो। लड़के ने सोचकर मांगा धोलो हींग राज को, पूछो गज राज को, दाल भात, गेहुआ का फलका, उपर ढपसो खांड को, पूरसन वाली ऐसी मांगूं, जाने फूल गुलाब को। बिंदाएक जी बोले, तूने तो बहुत सारा मांग लिया, पर जा तेरे ऐसा ही हो जाएगा। अब तू घर चला जा। बिंदाएक जी अंतरध्यान हो गए और लड़का अपने घर आया त खुश हो गई। ये बिंदाएक जी महाराज, जैसा उस बच्चे को दिया, वैसा सब को देना। कहताने सुनताने हुकारा भरताने आपने सारे परिवार की रक्षा करना। जै श्री राधी।